Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप लोग देख रहे हैं कि हम यूपी TGT art वालों के लिए टेक्निकल आर्ट में कितने परसेंटेज होने चाहिए, कितने नंबर होने चाहिए और आपका जो ग्रेजुएशन में नंबर्स की समस्या आती है, काफ़ी बच्चों के कमेंट आए थे हमारे पास, काफ़ी लोगों के मैसेजेस भी आए थे और जब भी हम क्लास पढ़ाते हैं तो सभी के एक क्वेश्चन होते हैं कि मैम जो टेक्निकल आर्ट हमने किया है क्या उसमें कोई बाउंडेशन होता है कि मतलब कितने परसेंटेज मतलब कितना परसेंट इसमें होना चाहिए और ग्रेजुएशन में कितना परसेंट होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग सोचते हैं कि पचास परसेंट होगा और हमारा तो पैंतालीस परसेंट है, चवालीस परसेंट है और क्या हम मान्य होंगे कि नहीं होंगे। ऐसी तमाम समस्याएँ होती हैं बच्चों के सामने और वो डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि मतलब हम मान्य होंगे कि नहीं होंगे। तो इसी बात को लेकर हम आज स्पष्ट कर दें आपको कि जो भी बच्चे टेक्निकल आर्ट किए हुए हैं ट्वेल्थ में, उनका जैसे अगर किसी का भी फिफ्टी परसेंट है तो इस चीज़ में कन्फ्यूज़न रहती है, तो हम आपकी कन्फ्यूज़न दूर कर दें कि जो टेक्निकल आर्ट ट्वेल्थ में आप लोगों ने किया हुआ है केवल उसकी डिग्री ही मान्य होती है। मतलब कहा जाए कि आपके पास अगर प्रमाण पत्र है ट्वेल्थ का टेक्निकल आर्ट से, चाहे उसमें कितने ही नंबर हों, अगर आपका पास है तो वो मान्य हो जाएगा। मतलब इसका कोई इशू नहीं होता है कि कितने परसेंट लिया जाएगा, क्योंकि अभी तक जितना भी जहाँ जहाँ भी टेक्निकल आर्ट मतलब अभी लगा हुआ है, पिछली वैकेंसियों में अगर बात करें <clears throat> तो जहाँ भी टेक्निकल आर्ट की डिग्री लगी हुई है या फिर कह दीजिए मार्कशीट लगी हुई है, वहाँ पर कोई भी ऐसा इशू नहीं आया है अभी तक कि आपसे परसेंटेज पूछा जाए कि आपका इतना परसेंट है तभी लिया जाएगा। अब बात करते हैं ग्रेजुएशन की। अभी तो हमने बात की टेक्निकल आर्ट की कि उसमें कितने परसेंट होना चाहिए या फिर आ, क्या होना चाहिए। तो आप लोग समझ लीजिए कि टेक्निकल आर्ट का मार्कशीट अगर आपके पास में है, आपका कितना भी परसेंट हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जो लास्ट वैकेंसी हुई है ना उसमें परसेंटेज नहीं दिया होता है, उसमें केवल यही दिया गया था कि बच्चों के पास ये मार्कशीट होनी चाहिए। ठीक है, ऐसे ही ग्रेजुएशन की बात करें तो ग्रेजुएशन में कितना परसेंट है ये कोई आ, मतलब मायने नहीं रखता है, क्योंकि जो लास्ट वैकेंसी हुई है उसमें ग्रेजुएशन का परसेंटेज नहीं दिया गया था, उसमें केवल ये दिया गया था कि आपके पास अगर टेक्निकल आर्ट है तो मान्य हो जाएगा, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो मान्य हो जाएगा। मतलब परसेंटेज का कहीं कोई भी रोल नहीं है अभी तक के इतिहास में। बाकी आगे अगर हो सकता है तो वो बात की बात है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी रूल नहीं है कि आपको कितनी परसेंटेज होनी चाहिए। तो आप लोगों को यहाँ समझ में आ गया होगा कि चाहे ग्रेजुएशन हो चाहे टेक्निकल आर्ट हो, इन दोनों में ही कोई भी परसेंटेज का मैटर नहीं है। आप लोग के पास अगर ग्रेजुएशन है, चाहे वो कोई भी स्ट्रीम से हो, बीए हो, बीएससी हो, एम कॉम सॉरी बी कॉम हो, कुछ भी हो, लेकिन आपके पास ग्रेजुएशन में डिग्री ग्रेजुएशन है तो आप लोग आराम से डाल सकते हैं, ठीक है। चलिए ऑफ करते हैं, अब बस हमें इतना ही बताना था, ठीक है। और एक वीडियो हम और लेकर आएंगे जिसमें हम आपको पूरी सीटों का ब्यौरा बताएंगे कि कितनी सीटें जो लास्ट वैकेंसी हुई थी 2022 वाली, उसमें कितनी सीटें थीं और कितनी सीटों पर गर्ल्स की कितनी थी, बॉयज़ की कितनी थी, और बॉयज़ में भी जो गर्ल्स पाई जाती हैं, मतलब भर सकती हैं, उसमें कितनी सीटें हैं और कितना कैसा कट ऑफ रहने वाला है, ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। तो बने रहिए Vaishnavi Free Education चैनल के साथ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करिएगा।